हेलो my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज हम लोग CHSL exam 2022 में Reasoning से पूछे गए प्रश्न को सॉल्व करेंगे। ये CHSL exam में पूछे गए प्रश्न का सातवां प्रैक्टिस क्लास है। अगर आपने इससे पहले के क्लास को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पर क्लिक करके उस क्लास को भी देख लीजिए, ताकि आपको पता चल सके CHSL exam में किस प्रकार की लॉजिक पर आधारित क्वेश्चन पूछा जाता है। आइए हम लोग आज के क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन एनालॉजी का है, समझिएगा। क्वेश्चन है, उस विकल्प को चुनिए जो पांचवें शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले शब्द से और चौथा शब्द तीसरे शब्द से संबंधित है। ये क्वेश्चन CHSL exam 2022 में पूछा हुआ प्रश्न है, समझिएगा। स्टेटमेंट में कहा गया है पहला शब्द और दूसरा शब्द के बीच में जो रिलेशन है वही रिलेशन तीसरा शब्द और चौथा शब्द के बीच में है और सेम रिलेशन आपको आगे बनाना है शब्द के साथ में। समझ में आ गया क्वेश्चन? समझिए अब इसके लॉजिक को। जिस प्रकार ट्रक वाहन के अंतर्गत आता है और बर्गर भोजन के अंतर्गत आता है, उसी प्रकार ग्लास जो है क्रॉकरी के अंतर्गत आता है। तो कौन सा ऑप्शन में दिया गया है क्रॉकरी? ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है आपको क्रॉकरी, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। समझ में आ गया? अगला क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग का है, समझिएगा। क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से अलग अक्षरों को चुनिए। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया गया, इन चारों ऑप्शन में से आपको पता करना है कौन सा ऑप्शन में अलग दिया गया है रिलेशन। समझ में आ रहा है? समझिए इसके लॉजिक को। पहला ऑप्शन में आपको दिया गया है लेटर पी एल एच, तो आपको कुछ नहीं करना है, इसका प्लेस वैल्यू को लिखना है। तो पी आता है कितने नंबर पे? पी आता है सोलह नंबर पे। इसके बाद है एल, एल आता है बारह नंबर पे। इसके बाद है एच, एच आता है आठ नंबर पे। इसके बाद समझिए सी में दिया गया है के जी सी, तो के कितने नंबर पे आता है? के आता है ग्यारह नंबर पे। इसके बाद समझिए जी आता है सात नंबर पे और सी आता है तीन नंबर पे। ऑप्शन बी में आपको दिया गया है जेड we are, तो आपको पता होनी चाहिए जेड कितने नंबर पे आता है। जेड आता है छब्बीस नंबर पे। इसके बाद दिया गया है वी, वी आता है बाईस नंबर पे। इसके बाद आपको दिया गया है आर, आर आता है अठारह नंबर पे। और ऑप्शन डी में आपको दिया गया है लेटर टी पी के, तो टी आता है कितने नंबर पे? टी आता है बीस नंबर पे। इसके बाद दिया गया है पी, पी आता है सोलह नंबर पे और के आता है ग्यारह नंबर पे। अब इन सीरीज में आपको संख्या के बीच में देखना है किस प्रकार का रिलेशन है। पहला ऑप्शन में देखिए संख्या सोलह से क्या हो गया है, संख्या सोलह से बारह हो गया है, यहाँ पे किया गया है माइनस का फोर। इसके बाद समझिए बारह से संख्या आठ हो गया है, यहाँ भी किया गया है माइनस का फोर। इसके बाद ऑप्शन बी में चेक कीजिए संख्या के बीच में रिलेशन, यहाँ पे संख्या छब्बीस से बाईस हो गया है, यहाँ भी किया गया है माइनस का फोर। इसके बाद बाईस से संख्या अठारह हो गया है, यहाँ भी किया गया है माइनस का फोर। और यहाँ पे ऑप्शन सी में देखिए संख्या के बीच में रिलेशन, ग्यारह से संख्या सेवन हो गया है, यहाँ भी किया गया है माइनस का फोर। और सेवन से संख्या हो गया है थ्री, यहाँ भी किया गया है माइनस का फोर। ऑप्शन डी में संख्या के बीच में रिलेशन चेक कीजिए, बीस से संख्या सोलह हो गया है तो यहाँ पे किया गया है माइनस का फोर। और सोलह से संख्या ग्यारह हो गया है तो यहाँ पे किया गया है माइनस का फाइव। तो कौन सा ऑप्शन में अलग रिलेशन है? ऑप्शन नंबर डी में अलग रिलेशन है संख्या के बीच में, और यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया है अलग अक्षरों को चुनिए, इन चारों ऑप्शन में से अलग यही है, इसलिए यही हो जाएगा करेक्ट आंसर। समझ में आ गया? अगला क्वेश्चन है नंबर एनालॉजी का, समझिएगा। क्वेश्चन है उस विकल्प को चुनिए जो चौथी संख्या से ठीक उसी तरह संबंधित है जिस तरह पहली संख्या दूसरी संख्या से और पांचवी संख्या छठी संख्या से संबंधित है। क्वेश्चन में कहा गया है पहला संख्या और दूसरा संख्या के बीच में जो रिलेशन है वही रिलेशन तीसरी संख्या और चौथी संख्या के बीच में आपको बनानी है, और सेम रिलेशन है पांचवी संख्या और छठी संख्या के बीच में। समझ में आ गया क्वेश्चन? अब समझिए इसके रिलेशन को ध्यान से। यहाँ पे देखिए पहला संख्या है एक सौ तेईस और एक सौ तेईस से संख्या कितना हो गया है चार सौ बिरानवे हो गया है। तो एक सौ तेईस से चार सौ बिरानवे लाने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे करना पड़ेगा चार से मल्टीप्लाई। एक सौ तेईस में चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो संख्या आ जाएगा चार सौ बिरानवे। इसके बाद समझिए बत्तीस से संख्या कितना हो गया है एक सौ अट्ठाईस हो गया है। तो यहाँ पे आपको कितना से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ पे करना पड़ेगा चार से मल्टीप्लाई। समझिएगा जो रिलेशन यहाँ पे है संख्या के बीच में वही रिलेशन यहाँ भी है और सेम रिलेशन आपको यहाँ पे बनाना है संख्या के साथ में। समझ में आ रहा है? यहाँ पे आपको संख्या दिया गया है तीन सौ बारह। ये तीन सौ बारह कैसे आएगा, यहाँ पे संख्या रहा होगा कुछ, उसको अगर मल्टीप्लाई किया जाए चार से तब जाके संख्या रहा होगा तीन सौ बारह। तो इसका मतलब आप चार से मल्टीप्लाई करने की जगह पे इस संख्या को चार से डिवाइड भी कर सकते हैं। चार से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, तीन सौ बारह में चार से डिवाइड करेंगे तो संख्या आ जाएगा सेवेंटी एट। तो प्रश्नवाचक जगह पे कौन सी संख्या आएगा, संख्या आ जाएगा यहाँ पे सेवेंटी एट। इसके बाद समझिए सेवेंटी एट को जब चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, सेवेंटी एट को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो संख्या आ जाएगा तीन सौ बारह। समझ में आ रहा है आप लोगों को? या तो आपको चार से मल्टीप्लाई करना है संख्या सेवेंटी एट में, या फिर तीन सौ बारह में आपको चार से डिवाइड करके संख्या लाना है। तो सेवेंटी एट ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, यही हो जाएगा करेक्ट आंसर।
अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, नंबर एनालॉजी का समझिएगा। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असंगत संख्या युग्म का चयन कीजिए। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया गया है, इन चारों ऑप्शन में से आपको पता करना है कौन सा ऑप्शन अलग दिया गया है। समझिएगा, पहला ऑप्शन में संख्या दिया गया है तेरह, इसके बाद दिया गया है वन सिक्सटी नाइन। तो आपको पता होनी चाहिए तेरह का स्क्वायर कितना होता है, तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर और इसको एक सौ उनहत्तर लिखा गया है। इसके बाद समझिए ऑप्शन सी में आपको दिया गया है संख्या बारह, इसके बाद दिया गया है एक सौ चौवालीस। तो आपको पता होनी चाहिए बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस। और इसके बाद ऑप्शन डी में आपको दिया गया है पंद्रह और दो सौ पच्चीस। तो पंद्रह का स्क्वायर करेंगे तो संख्या आ जाएगा दो सौ पच्चीस। तो यहाँ पे समझिएगा, अब जो भी संख्या दिया गया है पहले उसका स्क्वायर करके आगे लिखा गया है। समझ में आ रहा है? यहाँ पे देखिए तेरह का स्क्वायर किया गया एक सौ उनहत्तर लिखा गया, उसी प्रकार बारह का स्क्वायर यहाँ पे एक सौ चौवालीस लिखा गया। लेकिन ऑप्शन बी में देखिए संख्या दिया गया है इक्कीस, इसके बाद लिखा गया है चार सौ इकतीस। तो इक्कीस का स्क्वायर होता है चार सौ इकतालीस, लेकिन इसको लिखा गया है चार सौ इकतीस। यही हो जाएगा इन चारों में से अलग ऑप्शन। समझ में आ रहा है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन वेन डायग्राम से है, समझिएगा। क्वेश्चन है वेन आरेख का चयन कीजिए जो निम्नलिखित वर्गों के बीच संबंध को सर्वोत्तम रूप से दर्शाता है। आपको शब्द दिया गया है बेड, इसके बाद दिया गया है बेडरूम, इसके बाद शब्द दिया गया है घर। इन तीनों शब्द के बीच में किस प्रकार का वेन डायग्राम बनेगा ये आपको पता करना है, समझिएगा। तीसरा शब्द आपको दिया गया है घर, तो सबसे पहले आ जाएगा घर। घर के अंदर में क्या आ जाएगा? घर के अंदर में आ जाएगा बेडरूम, तो घर के अंदर में आ गया बेडरूम। इसके बाद दिया गया है शब्द बेड, तो बेडरूम के अंदर में क्या होता है? बेडरूम के अंदर में ही होता है बेड। तो इस प्रकार का आपको वेन डायग्राम कौन सा ऑप्शन में दिया गया है? यहाँ पे देखिए चार नंबर में आपको दिया गया इस प्रकार का वेन डायग्राम, और ऑप्शन कौन सा दिया गया? ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है चार। यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। समझ में आ गया? अगला क्वेश्चन है नंबर सीरीज का, बहुत ही आसान है, लेकिन आपको कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर बड़ा नंबर देता है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। समझिएगा रिलेशन को। पहला संख्या है निन्यानवे हज़ार नौ सौ छियासी और दूसरा संख्या है निन्यानवे हज़ार नौ सौ छियानवे। तो यहाँ पे आपको प्लस करना पड़ेगा दस। इसके बाद आगे समझिए, यहाँ पे प्लस कर दिए दस। इसके बाद समझिए निन्यानवे हज़ार नौ सौ छियानवे से संख्या हो गया है एक लाख छियानवे, तो यहाँ पे आपको प्लस करना पड़ेगा एक सौ। इसके बाद आगे समझिए एक लाख छियानवे से संख्या हो गया है एक लाख एक हज़ार छियानवे, तो यहाँ पे आपको प्लस करना पड़ेगा एक हज़ार। समझ में आ गया यहाँ तक? अब समझिए आगे, यहाँ पे देखिए पहले हुआ है प्लस का दस, इसके बाद हुआ है प्लस एक सौ, तो आपको पता होनी चाहिए एक सौ होता है दस का स्क्वायर। इसके बाद देखिए एक हज़ार प्लस किया गया है इसके बाद, तो एक हज़ार होता है दस का क्यूब। तो आगे आपको करना है दस के पावर में चार, दस के पावर में चार आपको प्लस करना है एक लाख एक हज़ार छियानवे में। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे समझिए, अब यहाँ पे देखिए एक लाख एक हज़ार छियानवे में प्लस करना है आपको दस हज़ार, तो कितना आ जाएगा, संख्या आ जाएगा एक लाख ग्यारह हज़ार छियानवे। तो कौन सा ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। समझ में आ गया? अगला प्रश्न को समझिए। अब अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है, समझिएगा। क्वेश्चन है दिए गए शब्दों को शब्दकोश के क्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। आपको पांच वर्ड दिया गया है, इन पांचों वर्ड को आपको डिक्शनरी के अनुसार अरेंज करना है। कौन सा वर्ड पहले आएगा और उसके बाद कौन सा वर्ड आएगा, समझिएगा अरेंज करते कैसे हैं। सबसे पहले आपको इन वर्ड में ये देखना है जो भी कॉमन लेटर है उसको काट देना है। जैसे समझिए एम ए वाई इसमें भी है, एम ए वाई इसमें भी है, एम ए वाई इसमें भी है, एम ए वाई इसमें भी है। इसके बाद समझिए एम ए वाई इसमें भी है। इन तीनों लेटर को आपको काट देना है, इन तीनों लेटर से कोई भी मतलब नहीं है। इसके बाद आगे समझिए, यहाँ पे देखिए एम ए वाई के बाद कोई भी लेटर नहीं है, तो यही वर्ड आ जाएगा सबसे पहले, और ये है तीन नंबर पे, तो तीन नंबर वाला वर्ड सबसे पहले आएगा। उसके बाद समझिए इसके बाद का लेटर है यहाँ पे ओ, इसके बाद है यहाँ पे बी, और यहाँ पे लेटर है एफ, और यहाँ पे लेटर है एस। समझिएगा ओ है, इसके बाद समझिए ओ है, बी है, इसके बाद है एफ, इसके बाद समझिए एस है। तो इन चारों लेटर में आपको कंपैरिजन करना है। तो सबसे पहले लेटर कौन सा आएगा, सबसे पहले लेटर आएगा बी। तो यहाँ पे देखिए बी है, इसमें दो नंबर वाला वर्ड में है बी, तो दो नंबर वाला वर्ड इसके बाद आ जाएगा। समझिएगा आगे, अब दो नंबर के बाद कौन सा वर्ड आएगा, बी के बाद कौन सा लेटर आएगा, बी के बाद लेटर आएगा एफ। तो एफ किसमें है, एफ है पाँच नंबर वाले वर्ड में, तो इसके बाद आ जाएगा पाँच नंबर वाला वर्ड। इसके बाद समझिए एफ के बाद कौन सा लेटर आ जाएगा, एफ के बाद लेटर आ जाएगा ओ। ओ किसमें है, ओ है एक नंबर वाला वर्ड में, तो इसके बाद आ जाएगा एक, और इसके बाद क्या आ जाएगा, इसके बाद आ जाएगा चार नंबर वाला वर्ड। तो ऐसा ऑप्शन आपको किसमें दिया गया, ऐसा ऑप्शन आपको दिया गया ऑप्शन नंबर डी में, और यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
नंबर एनालॉजी का बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, समझिएगा। क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरी संख्या से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या से और छठी संख्या पांचवी संख्या से संबंधित है। स्टेटमेंट में कहा गया है पहला संख्या और दूसरा संख्या के बीच में जो रिलेशन है वही रिलेशन पांचवी संख्या और छठी संख्या के बीच में है और सेम रिलेशन तीसरी संख्या और चौथी संख्या के बीच में आपको बनाना है। समझिएगा किस प्रकार का रिलेशन है इन संख्या के बीच में। यहाँ पे देखिए पहला संख्या है दस और दूसरा संख्या है जीरो, तो दस से संख्या हो गया है जीरो, तो ये कैसे आएगा जीरो समझिएगा। दस में दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई कीजिए, दस में दोनों डिजिट है वन और जीरो, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करने के बाद संख्या आ जाएगा जीरो। इसके बाद देखिए यहाँ पे सोलह से संख्या कितना हो गया है, सोलह से संख्या थ्री हो गया है, तो यहाँ भी आपको करना पड़ेगा इन दोनों डिजिट को आपस में मल्टीप्लाई, तो वन मल्टीप्लाई सिक्स करेंगे कितना आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो संख्या आ जाएगा छः, लेकिन इसको लिखा गया है थ्री, ये थ्री कैसे आएगा समझिएगा। छः को अगर दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, छः को दो से डिवाइड करने के बाद संख्या आ जाएगा थ्री। समझ में आ रहा है आप लोगों को रिलेशन। इसके बाद देखिए यहाँ पे संख्या है बारह, तो बारह में दोनों डिजिट को आपस में मल्टीप्लाई कीजिए, वन मल्टीप्लाई टू करेंगे कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करने के बाद संख्या आ जाएगा दो। इसके बाद समझिए इस दो को आपको दो से डिवाइड भी करना है, तो दो को दो से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, डिवाइड करने के बाद संख्या आ जाएगा वन, तो वन आ जाएगा इसका राइट आंसर। कौन सा ऑप्शन में दिया गया है, एक ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है वन, यही हो जाएगा करेक्ट आंसर। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन का, बहुत ही आसान है, स्टेप बाय स्टेप समझा रहे हैं, ध्यान से समझिए, क्योंकि हर एक शिफ्ट में ब्लड रिलेशन से एक से दो क्वेश्चन पूछा गया है, समझिएगा। क्वेश्चन में कहा गया है डब्लू जो है एक्स का भाई है, डब्लू किसका भाई है, डब्लू भाई है एक्स का, एक्स का भाई कौन है, एक्स का भाई है डब्लू, इसलिए इसके ऊपर साइन यूज करना है प्लस का। यहाँ पे समझिएगा प्लस से दर्शाया जाता है पुरुष को और माइनस से दर्शाया जाता है महिला को, इतना बात आप लोगों को पहले से पता होगा। आगे क्वेश्चन में कहा गया है भी जो है डब्लू का पिता है, डब्लू का पिता कौन है, डब्लू का पिता है भी, इसलिए इसके ऊपर साइन यूज करना है प्लस का। इसके बाद समझिए आगे क्वेश्चन में कहा गया है एक्स जो है जेड का पति है, जेड का पति कौन है, जेड का पति है एक्स, पति है एक्स, इसलिए इसके ऊपर साइन यूज करना है प्लस का। और इन दोनों के बीच में रिलेशन है पति पत्नी का, तो इस तरह से रिलेशन को दर्शाया जाता है। समझ में आ रहा है यहाँ तक। इसके बाद समझिए, इसके बाद क्वेश्चन में कहा गया है जेड जो है ए की बहन है, ए की बहन कौन है, ए की बहन है जेड, ए की बहन है जेड, इसलिए इसके ऊपर साइन यूज करना है माइनस का। यहाँ तक आप लोगों को कंप्लीट समझ में आ गया होगा।
इसके बाद समझिए क्वेश्चन में कहा गया है जेड का ससुर कौन है, आपको बताना है जेड का ससुर कौन होगा। जेड रहा यहाँ पे और इसका आपको बताना है ससुर कौन होगा। इसका पति है एक्स और एक्स का पिता कौन है, एक्स का पिता है भी। तो जेड के लिए कौन हो जाएंगे, ये जेड के लिए भी हो जाएंगे ससुर। समझ में आ रहा है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। समझ में आ गया यहाँ तक? इस क्लास को यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह आगे का क्लास कंटिन्यू मिलता रहे।